कीड़े मकोड़ों का भी ऐसा वर्णन किया गया है। बाद में भगवान गद्दी पर बैठ करके मानो गद्दी का भोग लगा कर, मुझे बहुत अच्छी बात लगी। अभी बल्लभ कुल का एक धर्म सभा थी, तो मैं अपने महाराज जी का कुछ ग्रंथ ले गया था, एक साल भी ले गया था वहाँ वैष्णव को उड़ाने के लिए, क्योंकि सभा में रहते हैं तो थोड़ा व्यवहार भी सीखना पड़ता है। वैसे हमारी आदत लेने की है, देने की बिल्कुल नहीं है। बचपन से लेना ही सीखा है, किंतु अभी हम सीखने लगे हैं कि व्यवहार में रहते हैं कि कुछ करना चाहिए। तो वहाँ गए तो हम साल उड़ाने लगे वैष्णवों को, तो उन्होंने पकड़ लिया हमारा हाथ, बोले कि ये हम ओढ़ेंगे नहीं। हम सोचा पता नहीं क्यों नहीं ओढ़ेंगे, तो हाथ जोड़ करके उन्होंने कहा कि महाराज माफ़ करना मुझे, मैं बिना ठाकुर जी को भोग लगाए हुए जल भी नहीं लेता हूँ, तो ये साल भी आप दोगे तो पहले ठाकुर जी के चरणों में मैं रखूँगा, अगर मैं ओढ़ लूँगा तो फिर ठाकुर जी को भोग कैसे लगेगा। हमको लगा वाह, सच में ऐसे ही भाव हो। अगर ऐसे गद्दी दे करके नृसिंह भगवान जाते तो प्रहलाद गद्दी लेते ही नहीं, कहते हमको नहीं चाहिए गद्दी। किंतु भगवान जानते थे कि भक्त कैसे स्वीकार करेगा, तो पहले स्वयं गद्दी में बैठे और गद्दी में बैठ करके प्रसादी बना करके गद्दी दी। और सच में गद्दी में बैठने वालों को ये बोध बना रहे कि संपत्ति हमारी नहीं हमारे इष्ट की है, तो वह उसका भोग नहीं करेगा, उसकी सेवा करेगा। जैसे भरत ने अवध के राज का भोग नहीं किया अपितु सेवा की है, संपत्ति सब रघुपति के आई। इसलिए प्रहलाद जी महाराज ने सेवा की है। इनका न्याय बड़ा प्रसिद्ध है विष्णु पुराण में, तो बहुत विलक्षण है महाराज, ऐसे ऐसे चरित्र हैं विष्णु पुराण। एक योग वासिष्ठ में तो एक ऐसा चरित्र है कि प्रहलाद जी महाराज चिंतन करते करते हरि हो गए, उनके सारे भक्त हरि हो गए। बड़ा विलक्षण विलक्षण चरित्र के वर्णन है। इन्होंने राज्य को बड़े अच्छे ढंग से नारायण संभाला है। इधर हमारे श्री युधिष्ठिर जी महाराज ने सनातन धर्म के बारे में पूछा है कि हम सुनना चाहते हैं नाम धर्म सनातनम। ये सनातन धर्म में माना वर्णाश्रम व्यवस्था है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मण का कर्तव्य वेद पढ़ना पढ़ाना, यज्ञ करना कराना, दान लेना दान देना। क्षत्रिय का कर्तव्य राष्ट्र की रक्षा, वैश्य का कर्तव्य है धनार्जन करना, किंतु समाज में सबको वितरण करना। शूद्र का कर्तव्य है सेवा करना। ऐसे ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास का भी वर्णन है। ब्रह्मचारी ब्रह्मचर्य का अध्ययन बड़ा रक्षण करता हुआ गुरु चरणों में रहे, किंतु सजग रहे, सावधान रहे। गुरु माँ भी हो तब भी उससे दूरी बना करके रखे। उसके बाद यदि नारायण हमारे जीवन में वैराग्य है, देखो स्पष्टम है, गृहम वनम वा प्रविशेत। अगर वैराग्य नहीं है तो गृह में चला जाए, गृहस्थ आश्रम में चला जाए, और वैराग्य है तो वनम वा प्रविशेत। सीधे ब्रह्मचर्य से संन्यास में भी जाया जा सकता है, नियम है। और यदि वैराग्य हो और महाराज कैसे गुरु की आज्ञा लेकर कैसे गृहस्थाश्रम में जाएं। उसके बाद महाराज संन्यास यति धर्म का बहुत अच्छा वर्णन किया गया है। एक एवे चरित भिक्षु, भिक्षु को अकेला रहना चाहिए, ज्यादा संग्रह आदि न करे। यहाँ तक महाराज यहाँ पर न शिष्यानु अध्वनि, ये शिष्य आदि भी न बनाए, न बहुत ज्यादा ग्रंथों के चक्कर में पड़े कि बहुत ज्यादा पड़ जाए, न महाराज बहुत ज्यादा व्याख्या के चक्कर में पड़े, न यते आश्रम प्रायो धर्म हेतु से यति धर्म का वर्णन किया है। इसमें अवधूत दत्तात्रेय जी महाराज के मिलन की बात भी सुनाई गई है। उसके बाद यहाँ गृहस्थ आश्रम का भी वर्णन है। गृहस्थ आश्रम में भी रक्त रहता हुआ व्यक्ति संग्रही न बने। यावत व्रियेत जठरम तावत सुत्तम ही देहिनाम अधिकम यो भी मन्येत सस्तेनो दंडमर्हति। यावत भ्रियेत जठरम तावत सुत्तम ही देहिनाम, जिससे पेट भर जाए उतना ही अधिकार हमारा है। अधिक संग्रह करते हैं तो हम दंड के अधिकारी हैं। बाद में गृहस्थाश्रम के बाद गृहस्थ से ही वानप्रस्थ की ओर ही गमन करें। आजकल महाराज दो की बहुत बड़ी हानि हुई है। वानप्रस्थ नहीं दिखते अब समाज में, सन्यासी तो खूब दिखते हैं, किंतु वानप्रस्थ लगभग लापता और ब्रह्मचारी भी लापता। सब जिससे पूछो किसी आश्रमधारियों के पास में कोई भाग्यशाली जो हो उनके पास तो उत्तराधिकारी हैं, नहीं तो निन्यानवे प्रतिशत अभी आश्रमों में उत्तराधिकारी नहीं है। हम घूमते रहते हैं, हमको कितने लोग कहते हैं कि महाराज जी कोई ब्रह्मचारी हो तो दो, कोई योग्य हो तो दो। तो मैं एक ही बात कहता हूँ कि चिंत ढूंढो मत। बोले क्यों? हमने कहा ईमानदारी से घर छोड़कर आया होगा तो तेरा आश्रम का को संभालेगा, और जो तेरा आश्रम छोड़ के आया होगा वो ईमानदार कहाँ से होगा।
कहीं ना कहीं तो वासना होगी। तो आज ब्रह्मचारी मिलना बड़ा कठिन हो गया है, सबको टीस है ये, क्योंकि ब्रह्मचर्य आश्रम लगभग लापता होता चला जा रहा है। केवल गृहस्थ और संन्यास दिखते हैं। वानप्रस्थी कहाँ दिखते हैं जी? वानप्रस्थ के आधार पर पचास के बाद घर छोड़ने वाले वानप्रस्थी यहां कितने हैं? नहीं है। और ममता और बढ़ा बैठते हैं। तो वानप्रस्थ का भी यहां वर्णन है कि कैसे जीवन व्यतीत करें। मैं तो कई बार कहता हूं, भले घर न छोड़ पाओ, किंतु घर में रहते रहते वानप्रस्थ बन जाओ। घर को अपना कहना बंद कर दो, अपना सोचना बंद कर दो, जो जैसा हो रहा है बस महाराज वही देखते रहो। उसके बाद नारायण यहां पर एक बात और भी कही है, भावाद्वैत, क्रियाद्वैत, द्रव्याद्वैत के माध्यम से कैसे पार जाया जा सके। इसके बाद ये स्कंद नारद जी महाराज ने अपनी दिनचर्या, अपना जीवन पूर्व सुनाकर स्कंद पूरा किया है। कहा मनवंतरों का वर्णन है। एक मनवंतर में श्री मनु जी महाराज कैसे आराधना भगवान की करते हैं, इसका वर्णन है। स्वारोचिष मनवंतर जो दूसरा मनवंतर है, इस मनवंतर में कैसी मनु जी आराधना करते हैं, इसका वर्णन है। तृतीय मनवंतर उत्तम मनवंतर है, इसमें प्रियव्रत सुतो मनु, प्रियव्रत के जो सुत है वही महाराज यहाँ राजा बने। पवना यहाँ बताया गया उनकी परंपरा। इस महाराज सत्य से नीति ख्यातो जाता सत्यव्रती सहा। और उसके बाद तामस जो महाराज मनवंतर है, चतुर्थ मनवंतर है, इसमें कैसे भगवान हरि बन करके अवतार लेकर गजेंद्र का उद्धार करते हैं, ग्राह को कैसे अपना लेते हैं, यह बात बताई गई। तब विस्तार से पूछा गया तो कहा आसीत गिरिवरो राजन त्रिकूट इति विश्रुतः। एक त्रिकूट नाम का पहाड़ है, चारों तरफ जल भरा हुआ है, जल से लगा हुआ जंगल है। जंगल बड़ा सुंदर है, वहां पक्षी कलरव करते रहते हैं, नाना प्रकार के पुष्प खिले रहते हैं। एक दिन वह गजेंद्र नाम का हाथी जो जंगल में रहता था, परिवार को लेकर पानी पीने के लिए गया, किंतु ये भूल गया कि जल के अंदर ग्राह भी रहता है। जैसे हम लोग भूल जाते हैं कि यहाँ मृत्यु भी है, बस केवल भोग भोगने में लग जाते हैं। पत्नियों के ऊपर पानी डाल रहा था, कल्लोल कर रहा था, ग्राह ने जो पैर पकड़ा तो चीख लगाई। पत्नियों ने, पुत्रों ने सूंड पकड़कर निकालने का प्रयास किया, जब सफल नहीं हुए तो छोड़ करके चले गए। हारे को हरिनाम, जब चारों तरफ कोई रक्षक नहीं दिखा तो इन्होंने एक सुमन उठाया। वैसे हमारे एक टीकाकार ने लिखा है, श्री किशोरी जी को दया लगाई।
किशोरी जी को दया क्या लगी, ये गहरे जल में चला गया था, डूबने वाला था और पुकार भी नहीं रहा था। किशोरी जी को दया लगी। अच्छा, इससे लगता भी है, क्यों? कमल जब भी खिलते तो उथले जल में खिलते, गहरे जल में नहीं खिलते। तो वहां कमल कहां से आया? तो किशोरी जी ने लीला करके अपना लीला कमल डाल दिया। कहा ये लो, इसको साधो और प्यारे को पुकारो। अथवा माना सुष्टु मनः सुमनः, सुंदर मन जिसका है, ऐसे वो सुमन लेकर के अर्थात पुष्प लेकर के उसने पुकारा है। ओम नमो भगवते तस्मै यद एतद चिदात्मकम पुरुषाय आदि बीजाय परेशाया विधीमहि यस्मिन इदम यदश्चेदम एनेदम या इदम स्वयं योस्मात् परस्माच्च परः तम प्रपद्ये स्वयं भुवम। बड़ी रसीली स्तुति, इसी का नाम गजेंद्र स्तुति है। स्तुति सुनकर के भगवान बड़े प्रसन्न हुए हैं और छंदोमयेन गरुणेन, ये छंद में गरुण पर आरूढ़ होकर के समूह्य मानव भगवान आकर के प्रकट हुए हैं। और जब महाराज जी आकर तम वीक्ष पीड़ित मजा, भगवान ने इसको जब पीड़ित देखा तो सहसावतीर्य, भगवान सहस से अवतरित हो गए और एक हाथ से महाराज हाथी का सूंड पकड़ा और पकड़ कर करके जो जल से बाहर निकले, चक्र का आवाहन करके उसकी गर्दन काट दी। उससे जो ज्योति निकली गोविंद के चरणों में लीन हो गई है। और गजेंद्र भी भगवान की स्तुति करके नारायण ये चले गए। किंतु राजर्षि परीक्षित ने कहा, गुरुजी ये ग्राह का ऐसे उद्धार कैसे हो गया? ग्राह की ज्योति लीन हो गई, तब बताया ये ग्राह कोई दूसरा नहीं था, वो नाम का गंधर्व था। एक देवल नाम के महात्मा का अपराध कर दिया था। वो स्नान कर रहे थे, डुबकी लगाकर पैर पकड़ लिया। उन्होंने शाप दे दिया कि जाओ तुम ग्राह बन जाओ। वैसे आप लोग सोचते होंगे कि पहले के महात्मा बड़े खतरनाक थे, थोड़ा सा भी अपराध हो जाए तो शाप दे देते थे। आज के बढ़िया है, चाहे कुछ भी करो तब भी देते नहीं, अरे देंगे भी तो लगेंगे भी नहीं। श्राप और आशीर्वाद नारायण दोनों तप से लगते हैं। तप की पूंजी के अभाव में न श्राप सफल होगा न आशीर्वाद सफल होगा। तप का यदि प्रभाव हो तभी, साधना में जीवन हो तभी आशीर्वाद लगता है। और इसका सूत्र श्री महाराज हमारे तुलसीदास जी महाराज ने बड़ा अनोखा दिया है कि जब राम जी का मन जानकी पर आसक्त हो गया और आकर के गुरु जी को सब कुछ बता दिया, तो गुरु जी ने ऐसे आशीर्वाद नहीं दिया कि जाओ जानकी मिल जाएंगी। बाबा हमारे लिखते हैं, सुमन पाई मुनि पूजा की नहीं।
पहले सुमन प्राप्त हुए और सुमन प्राप्त होने के बाद महात्मा जी ने पूजा की, अपने इष्ट को प्रार्थना की और प्रार्थना करने के बाद अब आशीर्वाद देते हैं, सुफल मनोरथ हो ही तुम्हारे, राम लखन सुनि भये सुखारे, जाओ तुम्हारे मनोरथ सुफल हो। तो तब की पूंजी चाहिए। यहां पर महाराज एक बात और बताई कि देवल नाम का ये जो महाराज था जिसका उद्धार हो गया, तो हाथी कौन था? हाथी महाराज ये इंद्रद्युम्न नाम का राजा था, पांडववंशी था, विष्णुव्रत परायण था। ये घर छोड़कर चला गया, गुरुजी गए अगस्त जी महाराज, तो खड़े होकर स्वागत नहीं किया, तो गुरु ने श्राप दे दिया कि जाओ हाथी बन जाओ। आज भगवत कृपा से उसको भी भगवत दर्शन हुए हैं। बाद में महाराज जो पंचम नाम का रैवत, महाराज रैवतो नाम पंचमा, ये रैवत नाम का जो मनवंतर है पांचवा है, इसमें भगवान वैकुंठ के रूप में प्रकट होते हैं। छठवां मंत्र चाक्षुष मनवंतर है, इस मनवंतर में भगवान अजित के रूप में आते हैं और इसी मनवंतर में ठाकुर जी ने समुद्र का मंथन करवाया। ये छठवें नाम के मनवंतर में। तब राजा ने पूछ दिया, यथा भगवत ब्रह्मन मथित क्षीर सागरा, कैसे क्षीर सागर का मंथन हुआ, आप कृपा करके बताओ। तो बताया कि दुर्वासा के शाप के कारण इंद्र की लक्ष्मी चली गई थी। इंद्र बेचारे दर दर के भिखारी बने क्योंकि पद हाथ में नहीं था। और जब ब्रह्मा जी महाराज के पास गए, भगवान के पास गए, तो कहा जब समय अनुकूल न हो तो झगड़ा मत करो नारायण। वैसे तो झगड़ा करना बुद्धिमानी है ही नहीं, शांति से जो काम बन जाए उससे बढ़िया कुछ नहीं। तो इन्होंने कहा झगड़ा करना ठीक नहीं। अरयोप ही संदेहा सति कार्यार्थ गौरवे, अपना कार्य बनाने में, कार्य समाज का गौरव हो जिस कार्य में, उसमें दुश्मन को भी मित्र बना लेना चाहिए। किंतु भैया ध्यान रखना, दुष्ट के साथ मित्रता भले बना लेना, किंतु सावधान रहना, क्योंकि दुष्ट कभी दुष्टता छोड़ता नहीं है। हमारे रहीम जी महाराज तो कहते हैं, कौ रहीम कैसे निभे केर बेर को संग, कौ रहीम कैसे निभे केर बेर को संग, वे रंग डोले आपने उनके फाटे अंग। ये केले केले का वृक्ष और बेर का वृक्ष दोनों के साथ नहीं रह सकते। क्यों? बेर का वृक्ष अपने मौज में झूमता है हवा लगने पर, तो बेचारे केले के तो पत्ते पत्ते फट जाते हैं। ऐसे ही दुर्जन और सज्जन की महाराज रहना एक साथ बड़ा कठिन है, किंतु हमारे सज्जन लोग तब भी सावधान होकर के निभा लेते हैं। तो इन्होंने सजगता तो बताई, कि दुर्जनों से काम भले बना लेना, किंतु उनका विश्वास कभी नहीं करना। काम बनाने के लिए, समाज के हित के लिए कई बार प्रयोग करना पड़ता है, कई बार आवश्यकता पड़ने के बाद बनाना पड़ता है, मिलाना पड़ता है, किंतु सजगता बनी रहे। इसमें अहि मूसक वत देवा, ये उदाहरण दिया है। आप लोग जो कथा सुनते हो तो लगभग सबको पता है कि नहीं पता? सुना दूं? अच्छा, सुना देता हूं। हमारे महात्मा लोग सुनाते हैं कि एक पिटारी में एक सर्प था। संयोग से वहां एक चूहा पहुंच गया। चूहा को देखकर सर्प जी बोले, आओ आओ मित्र, बड़ी कृपा की, बहुत दिनों के बाद दर्शन दिया। तो चूहे ने पूछा, मैं आपका मित्र कब से बना? बोले, जब से हरिद्वार हो आया हूं। हरिद्वार गए तो मैंने चूहा खाना छोड़ दिया है। महाराज जी को और सुनाते हूं, बिल्ली कौन कंगन पहन लिया? केदार कंगन। महाराज जी सुनाते, बिल्ली कहती मैंने केदार कंगन पहन लिया है। तो उसने कहा है कि मैंने तो वहां चूहा खाना छोड़ दिया है। तो बड़ी खुशी की बात, बोले अब मित्र हो। थोड़ी देर के बाद सर्प ने कहा, वाह, आपके रहते हुए मैं दुखी हूं। रामायण सुनी कि नहीं? बोले नहीं सुनी। कहा उसमें लिखा है, जेन मित्र दुख होई दुखारी, उन्हीं बिलोकत पातक भारी। जो मित्र के दुख को देखकर दुखी न हो जाए उसको देखने में पाप लगता है। चूहे ने कहा, महाराज क्या दुख है आपको, मैं दूर करूं? बोले यही दुख है कि पिंजड़े में कैद हूं, काटो ना इस पेटी को। चूहा ने महाराज काटा, किंतु देखो दुष्ट का विश्वास कर लिया। वो सोचा कि सचमुच में ये मित्र बन गया। मित्र सर्प बन नहीं सकता था, उसका आहार है। चूहा काट करके निकल जाता तो बच जाता। उसने कहा मित्र देखो निकलने लायक जगह बनी कि नहीं बनी। तो सर्प पूरा निकल कर गया और छट से मुख घुमा करके पेटी में डाला। चूहा को पकड़ने लगा, कहा मित्र ये क्या करते हो, आप तो हरिद्वार हो आए हो। बोले जब तक पेटी नहीं कटी थी तभी तक गया था। ये दुष्टों का नारायण स्वभाव है। आई मूसकवत देवा जो शब्द का प्रयोग है, दुष्टों का स्वभाव। तो सज्जन पुरुष को दुष्टों का अहित भले न चाहे, वो चाहना भी चाहिए नहीं, किंतु अपनी सावधानी विश्वास न करे। ये भी बता दिया भगवान ने आई मूसकवत देवा शब्द का प्रयोग करके। अब इन देवताओं ने दैत्यों से मित्रता की और समुद्र मंथन की तैयारी की। वासुकी नाग की रस्सी बना करके मंदराचल पहाड़ को मथानी बना करके जब मथने का प्रयोग किया तो डूबने लगा। तो भगवान कमठ बन करके पीठ पर धारण करते हैं। बोलो कमठ भगवान की।
बाद में समुद्र मंथन प्रारंभ हुआ तो हवीरधानी महाराज गाय, पहले जहर निकला, जहर भगवान शंकर ने स्वीकार कर लिया देवताओं की प्रार्थना से। बाद में हवीरधानी गाय निकली, ऋषियों ने ले लिया। उच्चैश्रवा घोड़ा निकला, असुरों ने ले लिया। ऐरावत हाथी निकला, इंद्र ने ले लिया। बहुत देर हो गई, मंथन कुछ हो तो रहा था, कुछ निकल नहीं रहा था। तो ठाकुर जी ने अपनी कौस्तुभ मणि को कहा कि जाकर घूमकर निकल आओ। भगवान के जितने भी आभूषण हैं सब चैतन्य है। ये कौस्तुभ मणि में छेद नहीं है और कोई धागा से गले में नहीं डालते ठाकुर जी, बिना छिद्र की मणि है वो, और वो चैतन्य है ठाकुर जी के आभूषण बनकर रहती है वह। तो कहा जरा घूम कर आओ, और जब घूमने की लौट करके आई तो सब ठाकुर जी ने उसको स्वीकार कर लिया। बाद में अप्सराएं निकली महाराज, वो भी स्वर्ग को चली गई। अब लक्ष्मी जी का जब प्राकट्य हुआ, तस्याम चक्रुस्प्रियाम सर्वे, सब लोग उनको चाहने लगे, मंथन बंद हो गया, किंतु लक्ष्मी जी ने सबको फेल कर दिया। एक बाबा जी बैठे थे, बड़े तपस्वी थे, वो भी चाहते थे शायद मेरे गले में पड़ जाए, बहुत दिन भभूति रमाई, अब कम से कम डल्लब के गद्दे में सोने को तो मिलेगा। किंतु महाराज उनके साथ नहीं किया। बोले नूनम तपो यस्य नमन निर्जया, ये बाबा तपस्वी तो हैं किंतु क्रोध पर जय नहीं प्राप्त किया। देखो भैया, क्रोधी के पास भी लक्ष्मी टिकती नहीं है। हमने देखा है व्यापारियों को, उनका ग्राहक चाहे कितना गाली दे, किंतु तब भी मुस्कुराते रहते कि नहीं, अरे सेठ जी, अंदर से तो लगता होगा, ये तो आप लोगों को भी पहचान होगी, क्यों रामा राम। कभी कभी कोई ऐसे खटपटिया व्यापारी ग्राहक आ जाते होंगे जो सब दुकान के सामान पलटा दें, ले कुछ नहीं और खोपड़ा और खाएं, किंतु गुस्सा लगता है तब भी प्रकट नहीं किया जाता। कहते हैं वाह सेठ जी, आप कृपा बना के रखना, ऐसे आते रहना, आप ही की दुकान है, तभी तो लक्ष्मी जी आती हैं। और अगर नाराज होने लगे तो लक्ष्मी आना बंद हो जाएगा, क्योंकि ग्राहक आना बंद हो जाएंगे। लक्ष्मी जी ने उनका वर्ण नहीं किया। अभिप्राय ये है, लक्ष्मीवान लोगों को क्रोध पर भी संयम रखना चाहिए, तभी लक्ष्मी रुकेंगी। उनको भी कहा कि इन्होंने क्रोध पर विजय प्राप्त नहीं की, इसलिए इनके यहां नहीं रुकेंगी। भगवान शंकर को बोली कि ये तपस्वी तो हैं, ज्ञानी भी हैं, ज्ञानम क्वचित, किंतु इनकी कंपनी ठीक नहीं है, इनके साथ जो रहने वाले लोग हैं सब भंगेड़ी हैं, गजेड़ी हैं।
कभी कभी उपद्रव करेंगे तो बोले ये भी नहीं चलेंगे। ब्रह्मा जी को फेल कर दिया। ठाकुर जी जानते थे कि हमारी है। एक बात कहें, विश्वास हो तो नारायण ऐसा हो जैसे लक्ष्मी नारायण में विश्वास है। नारायण को लक्ष्मी पर पूर्ण विश्वास है कि चाहे कितनी जगह माला लेके जाएं, किंतु माल हमारे पास ही लेकर आएंगी। जिसके पास माला लेके जाएंगी उसका भी माल हमारे पास ले आएंगी। ये आज तक न किसी की हुई है न किसी की होंगी। इसलिए महाराज वो पता था मेरी है, मेरे पास ही आएंगी। इदम मदीयम नहीं तत्परेशाम, जो मेरा है वो कभी दूसरे का हो सकता नहीं है। भगवान बहुत महाराज आनंद से लेटे थे। हमारे महाराज जी तो बहुत रसीला सुनाते हैं। लक्ष्मी जी ने चादर खींचा और भगवान सो रहे थे, तो भगवान आंख मलते हुए बोले कौन है जी? बोले आंख खोलो फिर दे पूछना कौन है। तो देखा माला लिए कैसे पधारी? बोले माला नहीं दिखता है। वैसे एक बात कहूं, भगवान बोले क्या है? बोले तुम्हें भी सब गड़ विशेषताएं नहीं, गड़बड़ियां बहुत हैं, किंतु कोई बात नहीं, हम काम चला लेंगी, क्योंकि जब तुम हमको चाहते नहीं हो, जब हम आ जाएंगी तो अपने आप चाहने लगोगे। बरमाला पहना दी। बाद में समुद्र मंथन हुआ तो वारुणी देवी निकली हैं। एक निवेदन कहूं, घर में लक्ष्मी आए और शराब ना आए तो भगवान की बहुत बड़ी कृपा है। सजगता रखना। अभी कल कोई माता जी कह रहे थे कि महाराज जी इस बातों को नहीं बोलते थे, आप क्यों बोलते हो? अरे नारायण, समय है, कई लोगों का इससे सुधार हो जाता है, कई लोगों का। हमने तो पूरे गांव के गांव के लोगों को शराब छुड़वाई है, व्यसन छुड़वाए है। ये शराब मनुष्यों का आहार नहीं है, इसलिए असुरों ने इसको पिया है, न मनुष्यों ने लिया न देवताओं ने लिया, असुरों ने इसको स्वीकार किया। बाद में धन्वंतरी भगवान निकले और वह कलश लेकर के जो निकले तो असुरों ने छीन लिया और वो भी पी नहीं पाए, आपस में झगड़ने लगे। अहम पूर्वम अहम पूर्वम नत्वम नत्वम इति प्रभो, पहले मैं पीऊंगा पहले मैं पीऊंगा, ये चिंतन करके झगड़ रहे थे। इतने में भगवान योषित रूपम निर्देश्य भगवान मोहिनी के रूप में प्रकट हो गए हैं। बोलो मोहिनी भगवान की। अपने सौंदर्य से असुरों का चित्त हरण कर लिया और जब कलश उनके हाथ में आया तो देवताओं को पिला दिया, उनको केवल अपनी आंखों का नशा पिलाया।
स्वरभानु को पता चल गया, वह आकर बैठ गया। जब पीने लगा तो चंद्रमा और सूर्य ने इशारा कर दिया। भगवान तुरंत चुनरी चुनरी फेंक करके चक्र लेकर के गर्दन उसकी काट दी। वही आज राहु और केतु के रूप में सूर्य और चंद्र से द्वेष करके ग्रहण लगाता रहता है। दैवासुर संग्राम हुआ। इसमें एक सूत्र जो महाराज जी के द्वारा दिया गया है, मैं दूंगा जरूर। महाराज जी हमारे कहते इसमें अमृत पिए हुए देवता भी मरने लगे। क्यों भाई, अमृत पी लिया था तो क्यों मरने लगे? क्योंकि अमृत उन्होंने अधर्म पूर्वक प्राप्त किया था, छल से मिला था उनको। कई बार हमको लोगों को लगता है अन्याय से धन अर्जन करें, फिर सोचेंगे इसको दान दान में लगा दें तो पुण्य मिल जाएगा। महाराज जी ने तो एक बड़ी और रसीली बात कही हमारे इस प्रसंग में, जो लोग पूरा नहीं सुनते ना महाराज जी का, कई लोग केवल भागवत सुनते हैं या भक्ति का ही सुनते हैं, जो वेदांत भी सुने, सारा सुने तो पता चल जाएगा। फिर उनको लगेगा कि नहीं कि ऐसी बात नहीं बोली गई, उनको समझ में आ जाएगा कि ये भी बात बोली गई है महाराज जी के माध्यम से। तो महाराज जी ने तो एक जगह एक बात कही है, बात कि जैसे कुंभ का स्नान होता है तो कई गृहस्थ जो कभी लाल कपड़े नहीं पहनते वो लाल कपड़ा पहन लेते हैं, क्योंकि हमको स्नान करने को मिल जाएगा। महाराज जी ने स्पष्ट कहा, जो कभी नंगे नहीं होते वो नंगे हो जाते हैं, क्योंकि बोले हमको वहां स्नान करने को मिलेगा। लाल कपड़ा पहन के जाएंगे तो शाही स्नान के साथ पहुंच जाएंगे, नंगे होके जाएंगे तो वहां स्थान मिल जाएगा। तो आपने स्नान का पुण्य तो प्राप्त किया, किंतु जो शास्त्र मर्यादा का उल्लंघन किया उसका पाप भी तो लगेगा। उस पाप से भी बचना चाहिए। इसलिए बहुत सजगता से ध्यान रखना चाहिए कि ये नहीं कि इस चीज को हम ऐसे अधर्म पूर्वक यदि प्राप्त करेंगे तो उसका फल बहुत मधुर नहीं होगा। वो तो बाद में भगवत कृपा से वो लोग जीवित हुए, क्योंकि भगवान की दृष्टि उन पर पड़ी, इसलिए जीवित हुए दैवासुर संग्राम में। वही तो देवताओं की विजय। इधर महाराज भगवान शंकर को भी हमारे श्री मोहिनी भगवान ने मोहित किया, इसका भी वर्णन किया गया है।